Hello friends, welcome to my YouTube channel hashtag K one edu hub. और आज के वीडियो में हम लोग कुरमाली साहित्य को डिस्कस करेंगे, ठीक है। और इससे पहले जितने भी साहित्य हैं उनको डिस्कस मैंने किया है और बेस्ट पार्ट ये है कि उन सभी साहित्य को शॉर्ट ट्रिक की मदद से आपको याद कराया गया है, ठीक है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो अभी प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को चेक करें या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ भी जाके आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे रचना है और राइट हैंड साइड पे रचनाकार। सबसे पहला रचना कौन सा है? करमालिक घग्गर, और इसको लिखा किसने है? चंडी दास ने। तो अब इसको याद कैसे रखना है? इसको याद रखने के लिए आपको बहुत ही सिंपल ट्रिक है, एक तो मालिक और एक दास, ठीक है। कर मालिक में मालिक है और चंडी दास में दास है, दोनों ऑपोजिट है। एक तरफ मालिक है और एक तरफ दास है। दास का मतलब क्या होता है? सेवक होता है, ठीक है, आपको पता ही होगा। तो यहाँ से आप लोग आराम से रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है कुरमाली भाषा तत्व, और इसको लिखा है खुदीराम महतो ने, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे आपको याद रखना है कि आपको क्या करना है कि रमा, रमा को अलग करना है या फिर रम को अलग करना है, ठीक है। कि भक्ति में कोई रम जाता है, अक्सर आप किसी को बोलते हुए सुने होंगे भक्ति में रम गया है या फिर किसी भी चीज़ में रम गया है, या फिर इसको आप ऐसे मान लीजिए कि मन बहुत डीपली अटैच हो गया है किसी चीज़ से, ठीक है। तो कुरमाली में क्या है? रमा, और खुदीराम में राम है। तो यहाँ से भी आप लोग रिलेट कर सकते हैं रमा और राम को, या फिर आप इस तरीके से भी देख सकते हैं कि भक्ति में इतना रम गया है कि उसको खुद ही राम मिल गए, ठीक है। तो बस रिलेट करने के लिए आप लोग इस तरह के ट्रिक्स को अप्लाई कर सकते हैं। और आपको ट्रिक की इंपॉर्टेंट कब पता चलेगी? जब आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट करिएगा तब, ठीक है। तो अभी आपको ये ट्रिक वियर्ड लगेंगे, बट जब आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट करोगे वीडियोस को देखने के बाद, और तुरंत आपको नहीं अटेम्प्ट करना है, आप एक सप्ताह के बाद क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, आप देखिएगा कितनी आसानी से ये सारे ट्रिक आपको क्लिक करेंगे, ठीक है। तो इन ट्रिक को बिल्कुल भी आप लाइटली मत लीजिए, ये बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। एक बार फिर से बता दूं, कुरमाली भाषा तत्व का खुदीराम महतो कैसे याद करना है? तो कुरमाली का आपको रमा अलग करना है, ठीक है। रम गया भक्ति में तो खुद ही राम मिल गए, ठीक है। नेक्स्ट है निधरे आखी जल आखी पाते, ठीक है। लास्ट में क्या है? पाते। तो एक कॉमन आम बोलचाल की भाषा में लोग बोलते काश हम उसे देख पाते, ठीक है। तो उस तरीके से यहाँ पे यूज़ किया गया है पाते। तो यहाँ पे क्या है कि देवकी नंदन इसके रचनाकार हैं। तो रिलेट कैसे करना है? देवकी और वासुदेव की कहानी आप सब लोगों ने सुनी ही होगी, सबको उनके बारे में पता होगा कि देवकी कृष्ण की माँ थी और कृष्ण को जन्म देने के बाद पता ही वो जेल में थी, बेड़ियों में जकड़ी हुई थी। तो यहाँ पे क्या है कि देवकी की आँखें, ठीक है, ये आँखें दो बार रिपीट हुआ है। देवकी की आँखें इंतजार कर रही है किसकी? तो देवकी नंदन की। देवकी नंदन मतलब कृष्ण, ठीक है। तो आँखें वर्ड जब आए तो आपको वहाँ से कैच करना है। और पाते में मैंने क्यों ये बताया पाते कि देख पाते, ताकि आपको ये चीज़ याद आ जाए, ठीक है। किसको देख पाते? तो कृष्ण को। कौन देख पाते? तो देवकी, ठीक है।
आसानी से रिलेट रिलेट आप लोग कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आदि झूमर संगीत, तो यहाँ पे मर साउंड आ रहा है, ठीक है, झूमर में मर है, मर कौन गया? राजा। अगर आम आदमी मरे तो चर्चा का विषय नहीं बनता है, लेकिन यहाँ राजा मर गए, ठीक है, इसलिए चर्चा का विषय है। राजा मरे कैसे? तो सिंह सामने आ गया था, सिंह यानी शेर, तो शेर सामने आ गया, राजा मर गए, ठीक है। तो आराम से रिलेट कर लीजिएगा, आदि झूमर संगीत का राजा उपेंद्र नाथ सिंह देव, ठीक है। नेक्स्ट है आपका करम गीत, और इसको लिखा है बुद्धू महतो ने। तो बुद्धू कौन होगा? यहाँ बुद्धू है, ठीक है, और एक वर्ड होता है बुद्धू, तो आप कुछ देर के लिए समझ लीजिए बुद्धू महतो हैं। तो बुद्धू कौन होगा? जिसके पास दिमाग कम होगा, ठीक है। तो यहाँ राह हटा दीजिए, सिर्फ कम बचा, दिमाग कम है तो बुद्धू है, तो वहाँ से आप लोग आराम से इसको रिलेट कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए ट्रिक अगर आपको समझ में आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और हो सके तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियोस को शेयर भी करिए, ठीक है। और एक इन्फॉर्मेशन और देना चाहूँगा कि अब इस चैनल पे आपको बिहार से भी रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे, ठीक है। अभी कुछ दिनों पहले ही बिहार से जुड़े हुए कंटेंट हम लोगों ने डालना स्टार्ट किया है, बिहार के मैप को अपलोड किया गया है, बिहार की जनगणना को भी डिस्कस किया गया है। तो अगर कोई आपके जान पहचान में बीपीएससी, सीडीपीओ या बिहार एसआई की तैयारी कर रहे हैं तो आप प्लीज़ इस चैनल को उनके साथ शेयर करिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग नेठा पाला, ठीक है। एक और बात कि बिहार के मैप को भी हम लोगों ने शॉर्ट ट्रिक से ही पूरे मैप को याद कराया है, ठीक है। तो एक बार आप ज़रूर जाके देखें, वो पूरे के पूरे जितने भी ज़िले हैं बिहार के आपको बहुत ही आसानी से याद हो जाएंगे, ठीक है। नेठा पाला, और इसको लिखा किसने है? निरंजन महतो ने। कैसे याद रखना है? तो पाला, पाला सॉन्ग बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था अक्षय कुमार वाला, अगर आप लोगों ने सुना होगा, शैतान का साला वाला, ठीक है, तो वही पाला है। तो ये क्या है, जन जन के बीच में बहुत फेमस हुआ था, जन मतलब लोग, तो ये पाला सॉन्ग जन यानी कि लोगों के बीच में बहुत ही फेमस हुआ था, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग इसको रिलेट कर लीजिएगा। अब आपके मन में ये भी आ सकता है कि निरंजन की जगह अगर मनोरंजन दे दे या कोई और जन दे दे तो कैसे याद रखना है। तो ये आप इसके लिए ये सोचिए कि नेठा क्वेश्चन में नौ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, तो आंसर भी नौ से ही स्टार्ट होगा, निरंजन, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कपिला मंगल, और इसको लिखा है राजेंद्र प्रसाद महतो ने, ठीक है। तो कपिला मंगल के लिए मुझे कोई कोई खास ट्रिक मिला नहीं, अगर आपको कुछ लग रहा है वैसा तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। वैसे मैंने इसको याद रखने के लिए क्या ट्रिक अपनाया है कि मंगल, मंगल से मैंने गल निकाल गया, निकाल लिया, गल गया, क्या गल गया? तो प्रसाद गल गया, ठीक है। अब प्रसाद में किसी ने कुछ ऐसी चीज़ प्रसाद चढ़ा दी कि वो गल गया, ठीक है। तो आप याद रखने के लिए इस तरह के ट्रिक्स अप्लाई कर सकते हैं। वैसे अगर आपको कुछ और तरीका से इसको याद रखना तो वैसे भी आप याद करिए, कुछ खुद से भी आप कुछ ट्रिक सोच सकते हैं, ठीक है, अगर आपको ये सही नहीं लग रहा है तो। नेक्स्ट है झूमर संगीत एवं पाला संगीत। देखिए पाला फिर से आया, इसके पहले वाला में क्या था, नौ से स्टार्ट था, आंसर भी नौ से स्टार्ट था, और पाला जन के बीच में फेमस था। यहाँ पे पाला संगीत है, ठीक है, और संगीत एक बार नहीं दो दो बार आया है।
संगीत दो दो बार आया है और झूमर, झूमर भी एक तरह का संगीत है, ठीक है। देखिए संगीत कितनी बार रिपीट हुआ, एक तो दो बार खुद संगीत आया और फिर झूमर, झूमर भी एक तरह का संगीत है। तो इससे आपको क्या मिलेगा कि संगीत में क्या होता है, स्वर। मैं संगीत पे इसलिए स्ट्रेस कर रहा हूँ कि संगीत बिना स्वर के कंप्लीट नहीं हो सकता है, ठीक है। संगीत में क्या चाहिए, स्वर चाहिए। तो यहाँ से आप लोग रिलेट कर लीजिएगा, ठीक है। बार बार संगीत मिले क्वेश्चन में तो क्या रिलेट करना है, स्वर ढूंढना है आपको। संगीत के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, स्वर। नेक्स्ट है आपका पथे चलक लेहा नमस्कार, और इसको लिखा है डॉक्टर नंद किशोर सिंह ने, ठीक है। अब पथे मतलब पथ यानी कि रास्ता, चलक मतलब चलना, रिलेट कर लीजिए आप। पथ यानी कि रास्ता पे चल रहा है, क्या चल रहा है, कार, ठीक है। और इस कार का जो व्हील है, जो टायर है, वो लोहा का है, मान लीजिए लेहा से लोहा। तो क्या हो रहा है, जब कार चलेगी तो बहुत ज़्यादा शोर होगा। किशोर से शोर अलग कर लीजिए तो डॉक्टर नंद किशोर सिंह तक आप बहुत ही आसानी से पहुंच जाइएगा। शोर क्यों हो रहा है, क्योंकि पथ यानी कि रास्ते पे कार चल रही है और कार का जो टायर है वो लोहा का है, ठीक है। तो काफ़ी आसानी से आप इसको रिलेट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है और ये अंतिम है, भात भगवान मान भूमेक घंघोरा साधन संगीत। इन सभी रचना को लिखने वाले कौन है, सृष्टिधर सिंह कटियार। इसको कैसे याद रखना है कि यहाँ तो भगवान है सीधा, ठीक है। भगवान क्या है, सृष्टि के रचयिता भगवान को माना जाता है, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग रिलेट कर लीजिएगा, भगवान कौन है, सृष्टि के रचयिता, इजी है। मान भूमेक, अब मान मनव्वल, मानना, रूठना, मनाना, ये सब यार और दोस्तों के बीच में चलते रहता है, ठीक है। मान जब आए, मान भूमेक, तो मान मनव्वल, रूठना मनाना, इस ये सारा चीज़ यार दोस्तों के बीच में चलते रहता है, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग कटियार से इसको रिलेट कर सकते हैं। अब घंघोरा और साधन संगीत के लिए क्या है, साधन से आप इसे कट कर, यानी कि आप कुछ पल के लिए अपने मटेरियलिस्टिक जो सुख होते हैं, यानी कि आप टीवी देखना या सिंपली खाना खाना, इस तरह के दोस्तों से मिलना जुलना, इस तरह के कामों को आप छोड़ दीजिए, इन सबसे कट जाइए, तभी आप तपस्या या साधना कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ याद रखने के लिए मैं बता रहा हूँ, साधन संगीत कैसे याद रखना है कि सृष्टि से थोड़ा कटना पड़ेगा, तभी साधना हो सकता है, तपस्या हो सकता है, ठीक है। तो ये सारे रचना और रचनाकार थे कुरमाली साहित्य के। और अंतिम है कुरमाली साहित्य का सूर किसे कहा जाता है, तो वो विनंद सिंह गौरैया को। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने मेंशन कर दिया है। कुरमाली साहित्य का सूर किसे कहा जाता है, विनंद सिंह गौरैया को। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट साहित्य और साहित्यकार थे। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड प्लीज़ दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करिए, ठीक है। और मैं फिर से आपको एक बार बता दे रहा हूँ कि जीएस पेपर वन के लिए भी मैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट है उसी को अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है, जिससे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस आने के चांसेस है। तो जीएस वन के लिए भी आप प्लेलिस्ट में जाके देखिए, आपको इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलेंगे। उन शॉर्ट वीडियोस में बना रहा हूँ, बहुत ज़्यादा आपका टाइम उसमें वेस्ट होगा नहीं, ठीक है। तो और लास्ट मोमेंट के लिए प्लीज़ आप कोई भी चीज़ मत छोड़िए। दो से तीन महीने कब निकल जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। अचानक से एग्ज़ाम का डेट आएगा और फिर आपको लगेगा कि काश कुछ दिन और समय मिल जाता। तो उस कंडीशन से बचने के लिए अभी ही आप, मैंने पहले ही आपको एक वीडियो बना के बताया था कि बहुत ज़्यादा नहीं, कम से कम दो से तीन घंटे आप समय निकालिए पूरे चौबीस घंटे में, ठीक है। और इन दो से तीन घंटे में आपको दो घंटा समय जीएस पेपर वन को देना है और एक घंटा आप रखिए झारखंड के लिए, ठीक है। काफ़ी होगा आपके लिए, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि झारखंड आप लोगों ने काफ़ी पढ़ लिया है, तो अब वो रिवीजन मांग रहा है। अभी आपको जो मेन फोकस करना है वो जीएस पेपर वन पे करना है। और मैं आपको ये भी बोल रहा हूँ कि किसी भी टॉपिक में अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है, इकोनॉमिक्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री या पॉलिटी, तो आप कमेंट करके हमें बताएं। नंबर भी दिया हुआ है आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो आप नंबर पे भी आप व्हाट्सएप करके बता सकते हैं कि हाँ मुझे इस टॉपिक पे कोई वीडियो चाहिए, ठीक है। तो कोई उस टॉपिक पे डेडिकेटेड वीडियो, और वीडियो बनाने का मतलब यही होगा कि चीज़ों को सिंप्लीफाई करके जहाँ से भी पॉसिबल होगा ट्रिक वगैरह लगा करके ईजी बना के आपको वीडियो दिया जाएगा, ठीक है। तो मैं अपने साइड से इतना हेल्प आपका करने के लिए तैयार हूँ, तो आप भी अपने साइड से एफर्ट करें। आप लास्ट टाइम के लिए कुछ मत छोड़िए, अभी जितना ज़्यादा हो सकता है जीएस पेपर वन पे आप फोकस करिए, ठीक है। बाकी आप वीडियो को शेयर करिए दोस्तों के साथ, दो से तीन घंटे पढ़ते रहिए। और बाकी कोरोना में आपको घर के अंदर ही रहना है, तो स्टे सेफ। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, good bye.